बेरोजगार संघ के अध्यक्ष बॉबी पवार ने सरकार और पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े किए। बॉबी पवार ने IElTS परीक्षा में धांधली का आरोप लगाया और एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसमें जो वाहन पेपर लेकर आ रहा था उसे हादसे का बहाना बनाते हुए लेट पेपर पहुँचने की बात कही। बॉबी पवार ने कहा कि कुलदीप सिंह ढींगरा, जो कि दिल्ली वापी रोड लाइन्स ट्रांसपोर्ट वाहन के मालिक हैं, उनकी गाड़ी को मोहन के पास रोका, फोटो खींचकर पेपर लीक किया। आरोप लगाया कि वाहन ड्राइवर को 30 लाख रुपए का लालच दिया। बॉबी पवार ने कहा कि ड्राइवर जितेंद्र कुमार को लालच देकर गैंग की कार्रवाई का भी खुलासा किया और साथ ही पटेल नगर थाना क्षेत्र के बाजार चौकी इंचार्ज ओम प्रकाश पर सवाल खड़े किए। नवभारत समाचार देहरादून उत्तराखंड से अनिल कुमार गुरु की रिपोर्ट।
देखिए, हमारा आरोप इसलिए है, हमारे आरोप यहाँ की सरकार से भी है, आयोग से भी है, जो लगातार लंबे समय से इस बात को नकार रहे हैं कि यहाँ पर जो सील वाला प्रकरण, जो बच्चे आवाज़ उठा रहे हैं, उनकी आवाज़ बंद करने के लिए आपने नकल रोधी कानून तो ले आए, परंतु जो घटनाएँ बार बार हो रही है, उस घटना का फुल प्रूफ आप देख सकते हैं कि 25 फरवरी 2023 को आईलेट्स के लिए जो पेपर देहरादून में हुआ, उन पेपरों की ओएमआर ले जाते हुए रास्ते में जो घटना हुई, कंटेनर का लॉक तोड़ा गया, कंटेनर में डिजिटल लॉक तोड़ा गया, फिर रास्ते में जाते जाते मोहंड में लॉक तोड़ के गाजियाबाद में उसको फिट किया गया, रिफिट किया गया। तो आप इसको नकार नहीं सकते कि ये परीक्षाओं में जो गड़बड़ियां हो रही है, जो लॉक, जो सीलें टूट रही है। मैं बयान देख रहा था उत्तरकाशी के एक पुलिस अधिकारी का, जिन्होंने कहा था कि रोडें खराब है, गड्ढों में आकर ये सील टूट जाती है। ये बिल्कुल भी मैं कहना चाहता हूं कि सील तोड़ना, जो ये पेपरों में सील लगी होती है वो इतनी आसानी से नहीं टूटती है, ये प्री प्लान करके तोड़ी जाती है। और इसमें एक तो आयोग को पता होता है या एग्जाम सेंटर जहाँ पे एग्जाम होते हैं उन्हें पता होता है कि पेपर कब किस गाड़ी में कहाँ जाने हैं। इसमें जो ये गिरोह मिला हुआ है, ये परीक्षा केंद्रों से लेकर और अपना आयोग तक या जो संस्था पेपर को करवा रही है वो पूरे मिले हुए होते हैं। इस गिरोह को, कड़ी को आसानी से पकड़ा जा सकता था। 80 से 90 परसेंट केस पूरा सॉल्व है। इसमें जो ट्रांजैक्शन ड्राइवर को लालच में जो पाँच हज़ार रुपये दिए गए और तीस हज़ार रुपये का उनको लालच दिया गया, तीस लाख रुपए का जो लालच दिया गया था, ये बताता है। और पुलिस की कार्यशैली पर यहाँ पर प्रश्न चिन्ह खड़े होते हैं। जब आपके पास 80 से 90 परसेंट केस सॉल्व था तो आप एक बड़े गिरोह को जो राज्य में चल रहा है, जो देश में चल रहा है, जो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो चल रहा है, जो वहाँ से इन चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं, उस गिरोह की कड़ी को पकड़ सकते थे, उस गिरोह के कड़ी को तोड़ सकते थे, परंतु पुलिस ने अपनी निष्क्रियता दिखाई। मुझे यह शंका है कि इसमें बड़े लोगों का हाथ है, जहां पर पुलिस ने ड्राइवर को 12 घंटे से अधिक, एक जो ड्राइवर है जो दोषी था इसमें, उसे अपने पास रखा, परंतु बाद में उसे छोड़ दिया गया। किस आधार पर छोड़ा है, ये बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। और मैं बताना चाहूँगा कि पटवारी कनिष्ठ सहायक में जो डबल, जो पहले वाले सील जो तोड़ी गई थी, उसके बाद पेपर बंद करने के लिए अलग से सील लगाई गई थी, वो भी इसी प्रकार से काम रास्ते में ट्रांसपोर्ट के दौरान हुआ होगा। और मैं यही कहना चाहता हूं कि सरकार और आयोग को यह गंभीरता से लेना चाहिए। और साथ में जो ये प्रकरण हुआ है, पहले पटेल नगर चौकी और थाने में जो शिकायत हुई थी, उन्होंने मामले को घुमाया, उसके बाद उत्तर।